नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग में रिक्त पद भरे जाएंगे। मत्स्य उत्पादन के क्षेत्र में झारखंड अग्रणी राज्य बन गया है। बता दें, अब दूध और अंडा उत्पादन में भी झारखंड को अग्रणी बनाना है। इसके लिए टारगेट तय करना होगा, जिससे दूध उत्पादन में राज्य आत्मनिर्भर बन सके। पशुपालन के क्षेत्र पर भी ध्यान देने की जरूरत है। क्षेत्र की भौगोलिक संरचना और वहां के लोगों की रुचि के अनुरूप पशुपालन को बढ़ावा देना है। वहीं रिक्त पदों को भरने की दिशा में भी प्रयास किया जा रहा है। ये बातें मुख्यमंत्री Hemant Soren ने अधिकारियों से कही। वे कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग की समीक्षा कर रहे थे। Mausam vibhag के अनुसार झारखंड में मानसून कमजोर पड़ गया है। इस कारण जुलाई में सामान्य या इससे कम बारिश होने की संभावना है। झारखंड की राजधानी रांची समेत कई इलाकों में तापमान में कोई विशेष बदलाव नहीं होगा। बता दें, मौसम वैज्ञानिकों की माने तो सात जुलाई के बाद ही स्थिति बदलने की संभावना है। कुछ स्थानों पर गर्जन के साथ हल्की बारिश हो सकती है। मौसम में अचानक आए बदलाव से लोग बीमार भी पड़ सकते हैं। बता दें, ग्यारह और बारह जुलाई को बंगाल की खाड़ी में निम्न दबाव का क्षेत्र बनने की संभावना है, जिसके प्रभाव से बारिश हो सकती है। स्थिति का आकलन के बाद आम श्रद्धालुओं के लिए बाबा बैद्यनाथ मंदिर खोलने पर निर्णय लेगी सरकार। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren से प्रोजेक्ट भवन मंत्रालय में पंडा धर्मरक्षिणी सभा देवघर के प्रतिनिधियों ने मुलाकात की। प्रतिनिधियों ने मुख्यमंत्री से बाबा बैद्यनाथ मंदिर को आम श्रद्धालुओं के दर्शन के लिए खोलने का आग्रह किया। उन्होंने कोरोना महामारी को ध्यान में रखते हुए सामाजिक दूरी और कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल का पूरा पालन करते हुए सीमित संख्या में श्रद्धालुओं को मंदिर में पूजा अर्चना और जल अर्पण करने की अनुमति देने की दिशा में मुख्यमंत्री से विचार करने का आग्रह किया। झारखंड पुलिस कोरोना मुक्त के करीब। झारखंड पुलिस अब कोरोना फ्री होने के करीब पहुंच चुकी है। नए संक्रमित नहीं आ रहे हैं। पूरे राज्य में अब सिर्फ नौ पुलिसकर्मी ही संक्रमित हैं, जिनका इलाज चल रहा है। बता दें, पूरे कोरोना काल में झारखंड पुलिस के बयालीस पुलिस पदाधिकारियों कर्मियों की जान जा चुकी है। झारखंड पुलिस मुख्यालय के आंकड़े के अनुसार पूरे कोरोना काल में राज्य के सतहत्तर सौ साठ पुलिसकर्मी पदाधिकारी कोरोना वायरस से संक्रमित हुए थे। इनमें से सतहत्तर सौ नौ पुलिसकर्मी पदाधिकारी स्वस्थ हो चुके हैं। वहीं बयालीस की जान गई और नौ वर्तमान में इलाजरत हैं। गरीब छात्रों को स्मार्टफोन दिलाने के लिए थानों में एक सप्ताह के भीतर बन जाएंगे उपकरण बैंक। राज्य के गरीब बच्चों के बीच स्मार्टफोन, लैपटॉप देने संबंधित झारखंड पुलिस के महत्वाकांक्षी योजना को धरातल पर पूरी तरह से उतारने में लगभग एक सप्ताह का वक्त लगेगा। थाना व जिला स्तर पर उपकरण बैंक खोलने के लिए रजिस्टर व रिकॉर्ड कीपिंग की अलग व्यवस्था बनेगी, ताकि गरीब बच्चों के लिए स्मार्टफोन व लैपटॉप दान करने वाले लोगों व दान लेने वाले बच्चों को भविष्य में कोई परेशानी न हो।
पुलिस मुख्यालय से मिली जानकारी के अनुसार थाना व जिला स्तर पर उपकरण बैंक बनाने संबंधी दिशा निर्देश दिया गया है और कहा गया है कि एक सप्ताह के भीतर इसकी प्रक्रिया पूरी कर ले। झारखंड में कोरोना जांच एक करोड़ के पार। झारखंड में गुरुवार को कोरोना जांच का आंकड़ा एक करोड़ से पार हो गया है। बता दें, पहली लहर से लेकर अब तक एक करोड़ से अधिक लोगों की यहां कोरोना जांच हो चुकी है। राज्य में पहले 50 लाख सैंपल की जांच करने में 290 दिन लग गए थे, वहीं अगले 50 लाख सैंपल की जांच में महज 106 दिन लगे हैं। बता दें, राज्य में कोरोना जांच के संसाधन लगातार बढ़ने से असंभव हो सका है। दूसरी लहर में संक्रमण तेजी से बढ़ना भी इसका बड़ा कारण रहा है। जैक का फॉर्मूला पर सीएम की मुहर। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने दसवीं एवं बारहवीं बोर्ड के परिणाम जारी करने को लेकर झारखंड एकेडमिक काउंसिल द्वारा तैयार नीति व प्रक्रिया पर अपनी स्वीकृति दे दी है। मुख्यमंत्री की स्वीकृति मिलने के बाद स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने जैक को उक्त नीति के तहत परिणाम जारी करने की प्रक्रिया पूरी करने को कहा है। विभाग के सचिव राजेश शर्मा ने गुरुवार को इस संबंध में जैक के अध्यक्ष को पत्र भेज दिया है। इसमें कहा गया है कि दोनों बोर्ड परीक्षाओं के परिणाम जारी करने को लेकर जैक की प्रस्तावित नीति तथा प्रक्रिया पर मुख्यमंत्री की स्वीकृति मिल गई है, उसके अनुसार परिणाम तैयार करने की कार्रवाई की जाए। बीएयू में प्रोफेशनल और सीनियर रिसर्च के लिए पंद्रह सत्रह को इंटरव्यू। बिरसा कृषि विश्वविद्यालय में विभिन्न प्रकल्पों को अपलोड किया जा रहा है। इसके लिए विश्वविद्यालय में पंद्रह यंग प्रोफेशनल और सीनियर रिसर्च फेलो की कॉन्ट्रैक्ट पर नियुक्ति की जाएगी। इसके लिए विश्वविद्यालय में पंद्रह से सत्रह जुलाई तक वॉक इन इंटरव्यू रखा जाएगा। बता दें, सभी पदों पर नियुक्ति छः महीने के लिए कॉन्ट्रैक्ट पर होगी। कोरोना गाइडलाइन पालन कराने को 18 टीम तैनात। तेजी से हो रहे अनलॉक के बीच रांची जिला प्रशासन ने कोरोना की गाइडलाइन का पालन कराने के लिए पूरे जिले भर में कुल 18 टीमों को तैनात किया है। बता दें, इन टीमों के साथ एक एक दंडाधिकारी यानी कुल 18 दंडाधिकारी भी प्रतिनियुक्त हैं। समय समय पर ये टीमें बाजारों में जाकर औचक जांच कर रही है और जहां जागरूकता की जरूरत है वहां लोगों को जागरूक कर रही है और जहां सख्ती की जरूरत है ऐसे लापरवाह लोगों के खिलाफ कार्रवाई भी कर रही है। झारखंड में अट्ठासी नए केस मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या इक्यावन सौ तेरह है, वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या आठ सौ इकतीस है। भारत में तैंतालीस हज़ार छः सौ चालीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चार लाख नब्बे हज़ार तीन सौ पंद्रह है। झारखंड में एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची दो सौ सत्ताईस, पूर्वी सिंहभूम इक्यानवे, हजारीबाग उनचालीस, बोकारो उनचालीस, धनबाद तेईस, रामगढ़ ग्यारह, पश्चिमी सिंहभूम पंद्रह, कोडरमा ग्यारह, पलामू नौ, देवघर उनतीस, गुमला उनचालीस, गिरिडीह पंद्रह, लातेहार तेईस, खूंटी छः, सरायकेला खरसावां चौबीस, सिमडेगा छिहत्तर, गढ़वा इक्कीस, लोहरदगा उन्नीस, चतरा छब्बीस, गोड्डा पंद्रह, जामताड़ा बाईस, साहेबगंज बीस, दुमका तीस, पाकुड़ में एक मरीज एक्टिव हैं।
झारखंड के सभी किसानों को KCC देने का लक्ष्य। मुख्यमंत्री ने कहा है कि किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड से आच्छादित करने के लिए प्रखंड स्तर पर विशेष अभियान चलाए। 15 जुलाई तक किसानों से आवेदन प्राप्त करना सुनिश्चित होना चाहिए। शिविर लगाकर आवेदन लेने की प्रक्रिया पूरी करें। अगर बैंक से सहयोग प्राप्त नहीं हो रहा है तो बैंक से विभाग स्पष्टीकरण मांगे। राज्य के सभी किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड देने का लक्ष्य लेकर सरकार कार्य कर रही है। एसडीओ वाहन चेकिंग और राजस्व वसूली के काम से हटाए गए। राज्य के एसडीओ स्तर के अधिकारी अब मोटर वाहन अधिनियम के तहत वाहनों की जांच और टैक्स वसूली नहीं कर पाएंगे। राज्य सरकार के परिवहन विभाग ने एसडीओ को दिए गए अधिकार वापस ले लिए हैं। विभागीय मंत्री चंपई सोरेन के अनुमोदन के बाद इस संबंध में आदेश भी जारी कर दिए गए हैं। विभागीय अधिसूचना अठारह सात दो हज़ार अठारह और गजट संख्या छः सौ पचासी दिनांक उन्नीस सात दो हज़ार अठारह के माध्यम से कुल पैंतालीस अनुमंडल पदाधिकारियों को वाहन अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी की धारा दो सौ के तहत जांच और राजस्व वसूली की शक्ति प्रदान की गई थी। परिवहन विभाग के आदेश के मुताबिक एसडीओ का नियंत्री विभाग कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग है। अभिभावक संघ स्कूलों के बाहर किया मौन प्रदर्शन। झारखंड अभिभावक संघ की ओर से निजी स्कूलों में फीस वृद्धि को लेकर चल रहे सात वार सात गुहार कार्यक्रम के दूसरे दिन शुक्रवार को रांची सहित विभिन्न जिलों के स्कूलों के समक्ष अभिभावकों ने मौन प्रदर्शन किया। संघ के पदाधिकारियों के साथ अभिभावक ने अपने हाथों में प्ले कार्ड लेकर अपनी मांग रखी। बता दें, झारखंड अभिभावक संघ के अध्यक्ष अजय राय ने इसी क्रम में बोकारो उपायुक्त राजेश शर्मा से मिलकर ज्ञापन भी सौंपा। झारखंड के जलप्रपातों और व्यंजनों पर विशेष पोस्ट कार्ड जारी। राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने शुक्रवार को राजभवन में डाक विभाग झारखंड के तत्वाधान में राज्य के विविध जलप्रपातों तथा व्यंजनों के ऊपर छह छह मैक्सिमम कार्ड की एक श्रृंखला जारी की। राज्यपाल ने झारखंड के स्थानीय व्यंजनों जैसे ढुसका, अमड़ा चटनी, फुटकल साग, छिलका रोटी, पुलका लेटो, बांस करील अचार तथा झारखंड के जलप्रपातों जैसे सुंगा बांध, मिर्चैया, लावा पानी, काती एवं पेरवा घाघ के ऊपर मैक्सिमम कार्ड जारी किया। डीलरों ने की पाँच हजार प्रोत्साहन राशि देने की मांग। फेयर प्राइस डीलर्स एसोसिएशन की प्रदेश कमेटी ने सरकार से खाद्यान्न में तीन रुपये प्रति किलोग्राम और केरोसिन तेल में दो रुपये प्रति किलोग्राम कमीशन देने की मांग की है। इसके अलावा डीलरों के लिए हर माह पाँच हजार रुपये प्रोत्साहन राशि की व्यवस्था की मांग रखी है। बता दें, संगठन के प्रतिनिधियों ने शुक्रवार को राज्य के खाद्य आपूर्ति एवं वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव से मुलाकात की।
झारखंड प्रवासी कंट्रोल रूम ने आठ लाख से अधिक श्रमिकों को पहुंचाई मदद। देश में कोरोना वायरस संक्रमण और लॉकडाउन के कारण फंसे झारखंड के प्रवासी मजदूरों को झारखंड प्रवासी कंट्रोल रूम ने काफ़ी मदद पहुंचाई है। सीएम Hemant Soren के निर्देश पर 27 मार्च 2020 को कंट्रोल रूम की शुरुआत हुई। राज्य सरकार के श्रम विभाग द्वारा फिया फाउंडेशन के सहयोग से देश के अन्य राज्यों में फंसे मजदूर को मदद पहुंचाई गई। बता दें, प्रवासी मजदूरों की समस्या को लेकर आठ लाख से अधिक कॉल आए, जिन्हें समय रहते मदद पहुंचाई गई। गुमला उपायुक्त शिशिर कुमार सिन्हा की अध्यक्षता में एनएच तेईस पलमा गुमला फोरलेन पथ परियोजना अंतर्गत रैयतों के मुआवजा भुगतान को लेकर आईटीडीए भवन में शुक्रवार को बैठक हुई, जिसमें उपायुक्त ने जिन पंचाटियों के आवश्यक कागजात अंचलों से सत्यापित होकर प्राप्त हो चुका है तथा उनके विरुद्ध यदि किसी प्रकार की कोई आपत्ति नहीं है तो वैसे रैयतों के खातों में आरटीजीएस के माध्यम से अविलंब मुआवजा राशि का भुगतान सुनिश्चित करने का निर्देश जिला भू अर्जन पदाधिकारी को दिया है। रेमडेसिविर कालाबाजारी। झारखंड हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस एस एन प्रसाद की खंडपीठ में रेमडेसिविर कालाबाजारी मामले में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने इस बात को लेकर नाराजगी जताई कि इस मामले में रांची के ग्रामीण एसपी नौशाद आलम को सरकारी गवाह बनाने से पहले कोर्ट को क्यों नहीं बताया गया। अदालत ने कहा कि जब इस मामले की मॉनिटरिंग हाई कोर्ट स्वयं कर रहा है तो चार्जशीट फाइल करने से पहले एसआईटी को इसकी जानकारी कोर्ट को देनी चाहिए थी। चार सौ पैंसठ करोड़ की लागत से बने झारखंड विधानसभा के नए भवन और झारखंड हाई कोर्ट की नई बिल्डिंग के निर्माण में हुई गड़बड़ी की जांच होगी। बता दें, एंटी करप्शन ब्यूरो को जांच की जिम्मेदारी दी गई है। गुरुवार को मुख्यमंत्री Hemant Soren ने इस बाबत आदेश जारी किया है। दोनों भवनों के निर्माण पर क्रमशः चार सौ पैंसठ करोड़ और चार सौ संतानवे करोड़ की लागत आई है। बता दें, शुरुआती प्रकलन के बाद भवनों के प्रकलन को भी संशोधित किया गया है। धन्यवाद।